गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम बच्चों क्या है AITS 3 का डिस्कशन करेंगे, जिसमें हम Botany वाले पोर्शन के आंसर की आपको देंगे। बच्चों इसमें क्या है, ये CITS में आपके तीन चैप्टर हम डिस्कस करने वाले हैं, स्ट्रेटेजी और माइक्रोब्स और ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं बच्चों, सेक्शन ए जो है आपका, आपको पता है कि CITS में दो सेक्शन है, section A and section B. तो आप जानते हो वेराइटी ऑफ ओकरा मतलब भिंडी called Parbhani Kranti and mung bean both are resistance to yellow mosaic virus. दोनों ही जो वेराइटी है ना, ये येलो मोजेक वायरस के लिए रेजिस्टेंस शो करती हैं। But is former which means Parbhani Kranti है, रेजिस्टेंस इज ब्रॉट अबाउट, किसके द्वारा इसमें रेजिस्टेंस डेवलप हो रहा है? म्यूटेशन ब्रीडिंग नहीं, म्यूटेशन ब्रीडिंग तो मूंग के लिए है। हाइब्रिडाइजेशन एंड सिलेक्शन, ये करेक्ट आंसर है। टिश्यू कल्चर, जेनेटिक इंजीनियरिंग, ठीक है। तो आपने देखा पारभानी क्रांति जो आपका माना जो कल्टीवेटेड वैरायटी थी वो एबेलमोस्कस एस्कुलेंटम थी, और इसका जो क्रॉस कराया था एक वाइल्ड रिलेटिव से जिसका नाम था एबेलमोस्कस मैनी हॉटलैंड। दोनों के क्रॉस से हाइब्रिडाइजेशन से जो आपकी नई वैरायटी बनी वो क्या थी, पारभानी क्रांति। ठीक है, तो बच्चों इसका आंसर हमारा आ जाएगा संकरण और चयन। तो आंसर क्या होगा हमारा, सेकंड। नेक्स्ट हम बात करेंगे बच्चों 102 पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल, इसको शॉर्ट में भी हम बोलते हैं बच्चों PEG। पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल एक कीमोफ्यूजिंग एजेंट है, ठीक है, जो सेल्स दो प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज में मदद करता है। Enhance the fusion of protoplast but to isolate naked protoplast, which of the following necessary. आपको प्रोटोप्लास्ट बनाने के लिए दो एंजाइम की जरूरत होगी, एक का नाम है पेक्टिनेज और एक है सेलुलेज। ये दो एंजाइम से जो प्लांट की सेल वॉल को डिग्रेड करने में इन्वॉल्व होती है। सोडियम नाइट्रेट भी एक क्या है, कीमोफ्यूजिक एजेंट है। तो बच्चों आपका आंसर आ जाएगा थर्ड, ए एंड बी। ठीक है, तो पेक्टिनेज एंड सेलुलेज जो आपके एंजाइम्स हैं, ये दोनों एंजाइम क्या करते हैं, सेल वॉल को डिसॉल्व कर देते हैं, सेल वॉल को डिसॉल्व कर देते हैं, जिससे जो स्ट्रक्चर बनता है वो स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, प्रोटोप्लास्ट। प्रोटोप्लास्ट, प्रोटोप्लास्ट की फॉर्मेशन हो जाती है। Plant cell without cell wall, plant cell है विदाउट सेल वॉल, तो सेल वॉल हमने क्या कर दिया, इसको डिग्रेड कर दिया सेल वॉल को।
तो सेल वॉल को हमने क्या कर दिया बच्चों, डिग्रेड कर दिया, तो उसी के कारण आपने क्या है, सेल वॉल हटा दिया। तो विदाउट सेल वॉल, तो प्रोटोप्लास्ट में सेल वॉल नहीं होगा। तो क्या आंसर आ गया बच्चों हमारा, थर्ड। तो पेक्टिनेज एंड सेलुलेज एंजाइम्स हमारे सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन की प्रोसेस का जो फर्स्ट स्टेप्स है फॉर्मेशन ऑफ प्रोटोप्लास्ट, उसमें इन्वॉल्व होती हैं, जबकि जो पैग और आपका सोडियम नाइट्रेट है ये सेकंड स्टेप में यूज होते हैं फ्यूजन में। ठीक है, मतलब प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन में आपके इन्वॉल्व होते हैं, प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन में आपके इन्वॉल्व होंगे कौन, पैग, पॉलीइथाइलीन ग्लाइकॉल। नेक्स्ट हम बात करेंगे बच्चों क्वेश्चन नंबर 103, साइनोबैक्टीरिया जिन्हें हम ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं, are source of single cell protein. आप देखोगे इस ग्रुप में ब्लू ग्रीन एल्गी, कौन सा ब्लू ग्रीन एल्गी है, आप देखते हो क्लोरेला क्या है बच्चों, ये तो ये ग्रीन एल्गी है। स्पायर, स्पायरोगायरा भी क्या है, ग्रीन एल्गी है। स्पाइरुलिना एक क्या बीजीए है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, सबसे बेस्ट सोर्स है स्पाइरुलिना सिंगल सेल प्रोटीन का। ठीक है, तो सिंगल सेल प्रोटीन आप जानते हो बच्चों, microbial biomass use as a alternate source of food, that is single cell protein. तो सिंगल सेल प्रोटीन एक मिसलीडिंग टर्म्स है, ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म से भी ऑब्टेन की जाती है। स्पाइरुलिना सबसे बेस्ट है, जिसे पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट्स में और सीबेज में, इवन सीबेज में, स्ट्रॉ में एंड मोलेसिस, इन सब में ग्रो कराया जा सकता है। तो बच्चों बेस्ट क्या है आपका, बीजीए एक साइनोबैक्टीरिया। तो क्या आंसर आ जाएगा बच्चों, second correct answer. 104, read the following statement and select the correct option. Correct को हम अंडरलाइन कर लेना है। Somatic embryogenesis is a technique of micropropagation. Micropropagation को हम क्या बोलते हैं बच्चों, टिश्यू कल्चर का ये दोनों नेम है, tissue culture. We can obtain thousand of plant in very short period of time from a small part of plant. That's why tissue culture also called as micropropagation. Germplasm collection is one of the important steps in plant breeding program. बिल्कुल सही है, क्योंकि जर्मप्लाज्म कलेक्शन को हम क्या बोलते, क्या बोल सकते हैं हम, जर्मप्लाज्म कलेक्शन को क्या बोलते हैं, collection of genetic variabilities, collection of genetic variabilities.
Germ plasm collection means हम क्या कर सकते हैं बच्चों, collection of all the diverse allele and their genes, that is called as germ plasm collection. जितना हमारे पास क्या है जीन्स इकट्ठे होंगे, जेनेटिक वेरिएबिलिटी जितनी ज्यादा होगी उतना ही हमारी क्या है प्रोसेस के सक्सेस के चांस ज्यादा होंगे। तो बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट हमारे क्या है करेक्ट है। फाइंड द इनकरेक्ट मैच, तो इनकरेक्ट को मैंने अंडरलाइन कर लिया बच्चों। सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन आप जानते हो कि दो प्रोटोप्लास्ट के फ्यूजन की जो प्रोसेस है वो क्या कहलाएगी, फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लास्ट, जो आपके डिफरेंट जेनेटिक मेकअप के होंगे, जेनेटिकली डिफरेंट होंगे। जैसे हमने पोमैटो बनाया, पोमैटो, तो पोमैटो में हमने क्या लिया था, पोटैटो प्लस टोमेटो, इन दोनों के प्रोटोप्लास्ट से हमने क्या फ्यूजन से क्या बनाया, तो सोमेटिक इसमें क्या fusion of two male gamete, ये गलत है। ग्रीन रिवॉल्यूशन ठीक है आपका अकर इन मिड 1960, ये ठीक है। बायोफोर्टिफिकेशन आप जानते हो बच्चों, breeding of crops with higher level of mineral, vitamins, healthier fat, proteins, ठीक है। Biofortification improve protein content and quality. Callus आप जानते हो अनऑर्गेनाइज्ड मास ऑफ सेल है कैलस, ये भी ठीक है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, कायिक संकरण में दो नर युग्मकों को हम फ्यूज नहीं करते, जेनेटिकली डिफरेंट सेल्स अपना होना चाहिए। 106, in order to obtain virus free plant through tissue culture the best method is protoplast culture नहीं, मेरिस्टेम कल्चर, एम्ब्रियो कल्चर नहीं, हैप्लॉइड कल्चर नहीं। अब हैप्लॉइड तो किसके लिए यूज करते हो आप, पोलन से बनाने के लिए। पोलन ग्रेन के कल्चर से हम क्या बनाते हैं, हैप्लॉइड या एंथर कल्चर से, ठीक है, गोहान माहेश्वरी। तो meristem culture the best culture for obtaining the disease free plant from disease plant. Meristem में बच्चों एबिलिटी होती है, इसमें हाई कंसंट्रेशन ऑक्सीजन होता है और इसमें रैपिड मल्टीप्लीकेशन होता है। दैट्स वाई मेरिस्टेम से हम क्या कर सकते हैं, एक, आप जानते हो एपिकल मेरिस्टेम और एक्सिलरी मेरिस्टेम को हम यूज कर सकते हैं। तो विभज्योतक कल्चर सबसे बेस्ट कल्चर है जिससे हम क्या बच्चों वायरस फ्री प्लांट बना सकते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, second correct answer. The organ which are used commercially to produce statin and cycle. अब दोनों ही बच्चों क्या है, बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स हैं, वो आप जानते हो।
बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स हैं दोनों, ठीक है। बायोएक्टिव मॉलिक्यूल का आप जानते हो बच्चों, एक माइक्रोब से हमने निकाला अपने कोई भी केमिकल्स और दूसरे ऑर्गेनिज्म में वो क्या हो जाए, एक्टिव हो जाए, काम करे, उसके कंपोनेंट के साथ इंटीग्रेटेड हो जाए। तो दोनों ही क्या फंगल प्रोडक्ट हैं, ठीक है। आप जैसे साइक्लोस्पोरिन जो है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से बनाया गया है, वो एक फंगस है। देन आपका स्टेटिन, ये भी आपका एक यीस्ट है, मोनेस्कस परप्यूरियस। तो आपका क्या आंसर आ जाएगा बच्चों, ये तो आएगा नहीं, इसमें फंगस बैक्टीरिया है, ये भी नहीं आएगा, फंगल दोनों ही फंगस हैं, तो थर्ड आंसर आ जाएगा। ओके, तो बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स में आपका क्या है, both are obtain from the fungus. तो साइक्लोस्पोरिन ए जो आपका क्या है, एक इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट है, तो ऑर्गन ट्रांसप्लांट के समय यूज किया जाता है। और स्टेटिन क्या है, एक ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट है। 108 ट्रू फॉल्स के बारे में हमें बताना है बच्चों, तो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, करेक्ट हमें बताना है। Biofertiliser enrich the nutrient quality of the soil, बिल्कुल सही है। बायोफर्टिलाइजर क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो हमारे सॉइल की न्यूट्रिएंट क्वालिटी को इंप्रूव कर देते हैं, करेक्ट है। Organic farming use naturally produce input like compost, बिल्कुल ये भी करेक्ट है, क्योंकि हम ऑर्गेनिक फार्मिंग आप जानते हो बच्चों, it is a cyclic zero waste procedure in which the waste from one process use as a nutrient in another process, तो इसमें कोई वेस्ट नहीं बचता। कंपोस्टिंग, ठीक है, तो आपने देखा है रमेश चंद डागर ने अपने काम किया, तो बोथ आर ट्रू। तो आपको क्या आंसर आ जाएगा बच्चों, answer number 3 is the correct. Select the incorrect match. Nostoc autotrophic nitrogen, बिल्कुल आपको पता है बच्चों ये क्या है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, बीजीए है। बायोगैस कंटेन मीथेन, बिल्कुल गलत है। बायोगैस में आप जानते हो बच्चों बायोगैस क्या है, mixture of gases, mixture of gases है जिसमें बहुत सारी गैसेस होते हैं। मेन जो गैस होता है वो आपका क्या है, प्रीडोमिनेंट जो गैस है वो मीथेन है। इसके बाद हम देखें एच टू भी है, सी ओ टू भी है, एच टू एस भी है आपका, बहुत सारी गैसेस इसमें आपकी होती हैं। ओके, तो नॉट द, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। फ्लॉक्स आप जानते हो masses of bacteria associated with the fungal filament, ये भी आपका क्या है, सही है। तो ये वाला आपका क्या है, गलत हो जाएगा, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। ग्लोमस भी पता है माइकोराइजा बनाता है, ठीक है। तो क्या आंसर आ जाएगा बच्चों, मीथेन में केवल, मतलब क्या बायोगैस में केवल मीथेन नहीं होती है, तो करेक्ट आंसर इज सेकंड।
Select the incorrect. तो बच्चों हमें सीधी सी बात है, इनकरेक्ट टू अंडरलाइन कर लेते हैं। Curd is more nutritious than milk, बिल्कुल सही है। कर्ड में ज्यादा न्यूट्रिशियस होती है आपका, क्योंकि इसमें विटामिन, बहुत सारे विटामिन होते हैं, mainly vitamin B twelve. Curd has micro organism commonly called as lactic acid bacteria, बिल्कुल सही है, सही है दोनों। Our stomach lab play very beneficial role, बिल्कुल सही है। इन इंक्रीजिंग, बट इंक्रीज नहीं करता बच्चों, डिक्रीज करता है। तो lab check the growth of disease causing organism, ये बिल्कुल गलत है, यही आंसर हो जाएगा अपना। Lab convert milk into curd, बिल्कुल सही है। तो बच्चों आपका जो आंसर है वो थर्ड आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्या करता है, डिक्रीज करता है, इंक्रीज नहीं करता है, डिक्रीज करता है, रिड्यूस कर देता है, रिड्यूस द ग्रोथ या check the growth, growth of pathogen, disease causing organism, disease causing organism की ग्रोथ को, माइक्रोब्स की ग्रोथ को रोक देता है लैब। तो क्या आंसर आ जाएगा बच्चों हमारा, थर्ड इज करेक्ट। इनकरेक्ट पूछा है, थर्ड। ये डिक्रीज द ग्रोथ, यहाँ पे क्या लिखा, इंक्रीज लिखा हुआ है। स्विस चीज आप जानते हो बच्चों, काफी इसको करेक्टराइज किया जाता है due to presence of large hole. ये रिच है, प्रोटीन होती है इसमें, आपको जानते हो कैल्शियम है, मिल्क के कंपोनेंट हैं जो ये चीज के भी होंगे। It is a ripened by bacteria, एक बैक्टीरिया के द्वारा, लेकिन ल्यूकोनोस्टॉक नहीं है तो इडली डोसा बनाने में यूज किया जाता है। ये बैक्टीरियम प्रोपियोनी बैक्टीरियम सारमानी बिल्कुल करेक्ट है। ए फंगस, फंगस रॉकीफोर्टी चीज ये अलग है, पेनिसिलियम कैमेम्बर्टी ये दोनों फंगस है, तो हमें बैक्टीरिया की बात करनी है यहाँ पे। तो स्विस चीज जो है बच्चों, इसमें क्या होता है कि जो फर्मेंटेशन की प्रोसेस है, इस फर्मेंटेशन में आप देखते हो बहुत ज्यादा अमाउंट में क्या है, CO2 का प्रोडक्शन होता है। इस ज्यादा, इसी से क्या है, इसमें लार्ज होल क्रिएट होते हैं, लार्ज होल, लार्ज होल्स, यही इसकी पहचान है। तो स्विस चीज का जो करेक्टर है वो क्या है, इनके लार्ज होल्स। ओके, तो आप प्रोपियोनी बैक्टीरियम सारमानी इसका आंसर आ जाएगा बच्चों। तो answer second. Cattle dung commonly called gobar is rich in some anaerobic bacteria. These are, आप जानते हो बच्चों एनारोबिक बैक्टीरिया को हम क्या बोलते हैं, मीथेनोजेंस बोलते हैं। इनको बिल्कुल भी ऑक्सीजन नहीं चाहिए, मीथेनोजेंस मीथेन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया है, मीथेन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया।
मीथेन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया को क्या बोलते हो आप बच्चों? मीथेनोजन बोलते हैं। ठीक है, तो ये एनारोबिक होते हैं, स्ट्रिक्ट मीन्स ऑब्लिगेट होते हैं, ऑब्लिगेट एनारोब्स, ऑब्लिगेट होते हैं बच्चों ये, इन्हें ऑक्सीजन की जरूरत नहीं, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में मर जाते हैं। तो release large amount of CO2 and take O2, नहीं गलत हो गया। Also found in anaerobic sludge during sewage treatment. Anaerobic sludge मतलब एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर में पाए जाते हैं। Are commonly called a rhizobium. Do not break down organic acid into acetic acid. Don't break down organic acid such as acetic acid. ठीक है, तो ये बाह्यतमल उपचार के दौरान अवायवीय आपंक में भी पाए जाते हैं। ठीक है, तो अनएरोबिक स्लज डाइजेस्टर में ये आपके देखने को मिलते हैं। तो मीथेनोजन जो है गैस फॉर्म करते हैं आपके। तो आंसर क्या आ जाएगा बच्चों हमारा? Second. Which of the following pair has both microbes that are not used as biofertilizer? Biofertilizer आप जानते हो बच्चों, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, माइक्रोब्स होते हैं, जो हमारी न्यूट्रिएंट, जो हमारी जो सॉइल की जो फर्टिलिटी है उसको क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं, सॉइल को न्यूट्रिएंट रिच बना देते हैं, उसी को बायोफर्टिलाइजर्स बोलते हैं। तो जो स्पाइरिलम हमें यहाँ पे पूछा कौन सा पेयर है, ये तो है, साइनोबैक्टीरिया भी आएगा, राइजोपस एंड एस्परजिलस नहीं आएगा, ये दोनों ही क्या आपके फंगस हैं। ठीक है, राइजोपस आप नहीं जानते बिल्कुल, तो राइजोपस इसको हम क्या बोलते हैं, ये आ, आपने देखा है जो भी हमारे घर में नॉर्मली ये मिलने वाला है आपका, काली रोटी का कवक, ब्लैक ब्रेड मोल्ड बोलते हैं इसे। ब्लैक राइजोपस जो है वो क्या है, ब्लैक ब्रेड मोल्ड। तो इसका बायो फर्टिलाइजर फर्टिलाइजेशन से कोई एस्परजिलस, ये आपका क्या है, वीड ऑफ लेबोरेटरी भी बोलते हैं इसे, वीड ऑफ लैब। ये हमारे न्यूट्रिएंट मीडियम को क्या कर देता है, वीड ऑफ लेबोरेटरी या लैब कंटेमिनेट कर देता है एस्परजिलस। ठीक है, फ्लेवस पॉइजनस होता है, तो यही वाला आ जाएगा थर्ड आंसर, राइजोपस और एस्परजिलस, ये बायो फर्टिलाइजर्स नहीं है।
Match the following organism in column मिलाना है आपको to the product they are use to produce, mention column second. Product और ऑर्गेनिज्म को मैच करना है, सीधी सी बात है। तो आप जानते हो सैक्रोमाइसिस, आप जानते हो ये ब्रेड के साथ जाएगी, सेरेबिसी, इसे हम इंडस्ट्री को हम क्या बोलते हैं, बेकरी बोलते हैं, और इसको बेकर ईस्ट बोलते हैं। सैक्रोमाइसिस को क्या बोलेंगे आप? एस्परजिलस नागर सिट्रिक एसिड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। एसिटोबैक्टर एसिटी एसिटिक एसिड बनाएगा। क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटालिकम ये आपका क्या करेगा, ये आपका ब्यूटालिक एसिड बनाएगा। तो ओके, तो आपका मैच देख लो, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ए का फोर है, ए का फोर किसमें है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो ये तो कट गए दो ऑप्शन तो। अब बी का वन है, बी का वन नहीं, बी का थर्ड, तो ये भी कट गया, तो क्या बचा, ये वाला है, फोर्थ आंसर आ जाएगा बच्चों। ठीक है, राइट नेगर क्या बनाएगा, citric acid, acetobacter acetic acid, butylicum butylic acid. Okay, तो आंसर हमारा मैच कर जाएगा fourth. Secondary sewage treatment is mainly a chemical process. ये बायोलॉजिकल प्रोसेस होती है। आप जानते हो कि जब हम प्राइमरी एफ्लुएंट को एरेशन टैंक में डालते हैं तो वहां पे प्रोसेस होती है, तो ये बायोलॉजिकल प्रोसेस है। ठीक है, और यहाँ पे आप जानते हो कि एरोबिक हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म में वो काम करते हैं, एरोबिक हेटेरोट्रॉप्स जो नेचुरली उसमें प्रेजेंट होते हैं, हेटेरोट्रॉप्स, और जिसे हम फ्लॉक के नाम से भी जानते हैं, फ्लॉक्स। फ्लॉक में आप जानते हो बच्चों मास ऑफ बैक्टीरिया, तो फ्लॉक में क्या होते हैं आपके बैक्टीरिया और फंगल मास, मतलब फंगल फिलामेंट, दोनों आपके क्या है इसमें जुड़े होते हैं। तो बैक्टीरिया और fungus, bacterial mass associated with fungi क्या बना देता है, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा थर्ड। स्ट्रेप्टोकाइनेज इज यूज है, बहुत इंपॉर्टेंट एंजाइम है आपका बच्चों स्ट्रेप्टोकाइनेज, इसे हम क्लॉट बस्टर के रूप में यूज करते हैं, जो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से ऑब्टेन की जाती है। स्ट्रेप्टोकोकाई बैक्टीरिया है, से ऑब्टेन किया जाता है। ओके, क्लॉट बस्टर, जब मायोकार्डियल इन्फेक्शन आप देखोगे आर्टरी में क्लॉट हो जाता है, उस क्लॉट को डिसॉल्व करने में, ठीक है। डिटर्जेंट फॉर्मुलेशन में लाइपेज यूज होता है। क्लेरिफिकेशन में फ्रूट जूस में पेक्टिनेज और प्रोटीएज होती है। ये clot buster for removing clot for blood vessels, ये थर्ड आंसर आ जाएगा। और स्टार्च को डाइजेस्ट करना है तो एमाइलेज एंजाइम्स आपका यूज होता है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन में, ठीक है, तो हमारा थर्ड आंसर आ जाएगा। तो थक्का स्फोटक का काम करता है, क्लॉट को डिसॉल्व करने का काम करता है, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा बच्चों, थ्री आ जाएगा।
बिवरेज लाइक आप जानते हो दो ही बिवरेज हमारे पास होती है, एक तो बियर होती है और एक आपका वाइन। वाइन और बियर दोनों क्या है आपके, मींस विदाउट डिस्टिलेशन आपकी बनती है, वाइन एंड बियर, ठीक है। और जबकि बाकी जितनी भी है आपका वो सब ब्रांडी, वोडका, विस्की, ये सब इनमें अल्कोहल की कंसंट्रेशन ज्यादा है तो डिस्टिलेशन करना पड़ता है। तो आप देख रहे हो ये वाला भी गलत है एक, क्योंकि इसमें ब्रांडी आ गया, ये वाला भी गलत है, ये भी है, तो ये फोर्थ आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो डिस्टिलेशन हमें करना है तो अल्कोहल की कंसंट्रेशन क्या बढ़ जाएगी, ठीक है। लेकिन ये नेचुरल बिवरेजेस है, इनमें अल्कोहल का कंसंट्रेशन क्या होता है, कम होता है, ठीक है। मतलब आप देखोगे किसी भी नेचुरल बिवरेज जो है अल्कोहलिक बिवरेज, उसमें 12% से ज्यादा अल्कोहल नहीं होता है। 9 से 12 अपना देखा है वाइन में है, 3 से 6% आपका क्या बियर में होता है। Organic acid used in the preparation of vinegar is an acid, it is commercially obtained from bacterium. आप जानते हो कि आप जानते हो ऑर्गेनिक एसिड क्या है, एसिटिक एसिड है। तो एक बैक्टीरिया होता है एसिटोबैक्टर एसिटी, एसिटोबैक्टर एसिटाई, ये क्या है, एक बैक्टीरिया है, ओके। तो बैक्टीरियम आपका आ जाएगा, फंगस नहीं है, वायरस। तो आप देखो एक जब बैक्टीरिया है, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा बच्चों, आंसर नंबर 1 the correct. Acetobacter acetis से क्या ऑब्टेन किया जाता है आपका, acetic acid, acetic acid obtain किया जाता है। माइकोराइजा आप जानते हो बच्चों, सिम्बायोटिक एसोसिएशन, अ, आपका है fungi and roots of higher plants and the plant get all of the following benefits from such as. अब प्लांट आप जानते हो दोनों सिम्बायोटिक एसोसिएशन में दोनों को बेनिफिट मिलेगा कि नहीं होगा? प्लांट को क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे, फंगस को क्या मिलेंगे, वो आप जानते ही हो, ठीक है। तो प्लांट को देखो, प्लांट के लिए पूछा गया है, except resistance to root borne pathogen, बिल्कुल ये प्लांट को प्रोटेक्ट करता है दूसरे माइक्रोब से। टॉलरेंस टू सैलिनिटी, बिल्कुल, ड्रॉट ये भी आपका करेगा, प्लांट की ग्रोथ भी बढ़ाएगा। शेल्टर नहीं, शेल्टर और फूड तो किसको मिलते हैं, फंजाई को मिलते हैं बेटा। शेल्टर और जो फूड है वो किसके लिए है, क्योंकि प्लांट तो अपना फूड खुद बना लेगा, प्लांट को थोड़ी ना फूड की जरूरत है। तो इसी से हमें पता चल गया आश्रय और भोजन, ओके। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा, आंसर नंबर 4। ये ऑड है, प्लांट को थोड़ी फूड चाहिए, फंगस को फूड चाहिए ना, क्योंकि वो हेटेरोट्रॉफ्स है, फंगस फूड नहीं बना सकता। The first antibiotics was discovered by Alexander Fleming. The source of this antibiotic, आप जानते हो बच्चों फंगस है, वो फंजाई कौन था आपका, Penicillium, Penicillium notatum. First time mould जो था, तो आपको पता है कि एंटीबायोटिक्स क्या ट्वेंटी सेंचुरी की सबसे वंडरफुल डिस्कवरी है, ठीक है, और सेरेंडिपिटी है, डिस्कवरी बाय चांस। तो इन्होंने अपना जो वर्क किया था स्टेप्टो, स्टेप्टोकोकस पे किया था, और इन्होंने क्या किया, जैसे उसको अनवास्ड प्लेट पे क्या है फंगस ग्रो कर गया मोल्ड, जिसके कारण बैक्टीरिया की ग्रोथ रुक गई। तो पेनिसिलिनम नोटेटम आपका आंसर आ जाएगा। फर्स्ट डिस्कवर्ड एंटीबायोटिक्स जो अपना है बच्चों वो है पेनिसिलिन, और जिसको किससे ऑब्टेन किया गया, पेनिसिलिनम नोटेटम से। लेकिन आज हम जो इंडस्ट्रियल स्केल पे जो हम ऑब्टेन करते हैं वो क्राइसोजेनम से करते हैं, क्राइसोजेनम से, ठीक है, क्राइसोजेनम, ठीक है, किससे हम ऑब्टेन करते हैं बच्चों, क्राइसोजेनम से। तो आंसर हमारा थर्ड। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे select the incorrect statement about bio control agent. Bio control agent जैव नियंत्रक कारकों के लिए कौन सा गलत, गलत पूछा इसने, incorrect. Refer to the use of biological method for controlling plant disease and pest, सही है। Use of bio control measure reduce our dependent on toxic chemical, बिल्कुल ठीक है। जब हम एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म को क्या है रोकेंगे, किल करेंगे, प्रेडेशन पे ये डिपेंड करती है प्रोसेस। जैसे कि ड्रैगन फ्ली है वो मॉस्किटो को, और लेडी बर्ड बीटल है जो वो आपका एफिड को कंट्रोल कर रहा है, तो एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को किल कर रहा है, तो इसका मतलब क्या, केमिकल पर डिपेंडेंस, ये भी सही है। Toxic and extremely harmful to human, ये गलत है भाई। तो यही आपका क्या है बच्चों, इनकरेक्ट है। Do not completely eradicate, हमें भी किसी ऑर्गेनिज्म को इरेडिकेट करना अच्छा नहीं है, क्योंकि इकोसिस्टम के हेल्थ पे इसका बुरा इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि उस पर जो डिपेंडेंट आपके पैरासाइट हैं वो भी उनकी डेथ हो जाएगी, ये भी करेक्ट है। <clears throat> तो कंप्लीटली इरेडिकेट नहीं कर सकते। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, third. Toddy is made by fermenting sap from palm, ठीक है, आप जानते हो कैरियोटा यूरेंस से आपका पाम है। ये आपने जाना है कि ट्रेडिशनल ड्रिंक्स है जो आपके साउथ इंडिया में काफी यूज की जाती है टॉडी, जैसे ईस्ट के द्वारा, मतलब इसमें नेचुरली अकरिंग ईस्ट को ईस्ट जो है फर्मेंटेशन करती है और अपना क्या है तो भी एक ट्रेडिशनल ड्रिंक मानी जाती है, ठीक है। तो ये पाम से ऑब्टेन की जाती है कैरियोटा यूरेंस। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, फर्स्ट, ताड़, ताड़ से बनाई जाती है ताड़ी। Select the incorrect match. Mutualism में आपको जानते हो बच्चों की प्लस और प्लस का इंटरेक्शन आपको दिख रहा है, दोनों को बेनिफिट होता है, बेनिफिशियल, ठीक है, तो दोनों बेनिफिशियल है तो करेक्ट है, हमें इनकरेक्ट बताना है। पैरासिटिज्म में आप जानते हो कि एक को प्लस पैरासाइट को लाभ होता है, और जो आपका जो होस्ट होता है उसको नुकसान होता है, तो उसे डिट्राइमेंटल बोलेंगे, तो ये भी सही है, only one species benefit. Commensalism में आप जानते हो कि एक स्पीसीज को बेनिफिट होगा, दूसरी को कुछ भी नहीं होगा, लॉस नहीं होगा, only one of the species benefit, ये भी करेक्ट है। प्रेडेशन एक को प्लस और एक को माइनस होता है, प्रे को नुकसान होता है और जो आपका प्रेडेटर है उसको बेनिफिट होता है, तो बोथ स्पीसीज हार्म, तो ये बिल्कुल गलत है। तो हमारे बच्चों क्या है, परभक्षण आ जाएगा, दोनों जातियों को क्या होना, हानि, ये गलत है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, फोर्थ आ जाएगा, fourth. Read the following statement and select the correct option. Natality जो आप देख रहे हो, नेटिलिटी इमाइग्रेशन, आप जानते हो बच्चों नेटिलिटी को बी से रिप्रेजेंट करते हो और इमाइग्रेशन आप जानते हो आई से रिप्रेजेंट करते हो, ठीक है। तो हमारे पास फॉर्मूला भी आपको पता ही है, N T plus one is equal to N T plus B plus I minus D plus E. तो आपको पता ही है बच्चों, जब बी और आई ज्यादा होता है किससे, डी प्लस आई ई से, तो आपका क्या है, पॉपुलेशन की जो ग्रोथ है वो क्या इंक्रीज हो जाती है। ओके, ज्यादा है बी आई बर्थ रेट, तो यही आपको बोल रहा है कि इंक्रीज हो जाएगी, करेक्ट है। Birth rate and death rate आप जानते हो इट फीचर ऑफ एट्रीब्यूट या फीचर्स ऑफ ऑर्गेनिज्म, बिल्कुल सही है, feature of population not the organism. तो birth rate and death rate are population attribute, मतलब feature of population not the individual organism. Okay, तो वो दोनों ही करेक्ट है, बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट, दोनों करेक्ट है। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा बच्चों, थर्ड आंसर आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट हम बात करेंगे 125, which of the type of human population, which types of human population represented by the following age pyramid. Age pyramid जानते हो कि बच्चों जो डिफरेंट एज ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है उसी को हम क्या बोलते हैं, एज पिरामिड बोलते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो वाला पार्ट है क्या बोलेंगे, post reproductive, post reproductive, post reproductive. और ये जो है अभी मिडिल में जो है वो क्या रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप वाले ऑर्गेनिज्म है, मेल फीमेल के डिफरेंट एज ग्रुप के मेल फीमेल को रिप्रेजेंट करता है। और लास्ट में आप देखोगे ये क्या है, प्री रिप्रोडक्टिव, प्री रिप्रोडक्टिव, ठीक है। तो अब देखो इसका नाम, जब आप जानते हो कि आपने तीन टाइप्स के आपने देखे थे, एक आपका ट्रायंगुलर शेप था एक्सपेंडिंग टाइप का, जिसमें आप देखोगे प्री आपके ज्यादा होंगे, प्री वाले क्या है ज्यादा होंगे, इसमें रिप्रोडक्टिव और थोड़े कम होते चले जाएंगे और पोस्ट रिप्रोडक्टिव आपके सबसे कम होंगे। फिर आपने देखा था बेल शेप, बेल शेप कहाँ पे मिलेगा आपको, स्टेबल पॉपुलेशन में, ठीक है। तो ये आपका क्या एक्सपेंडिंग का है, एक्सपेंडिंग जो होगा एज पिरामिड होगा।
दूसरा आप देखोगे इस टेबल में, तो इस टेबल में आप देखोगे कि जो बर्थ रेट और डेथ रेट क्या है एकदम इक्वल से देखने को मिलते हैं, मतलब रिप्रोडक्टिव और प्री रिप्रोडक्टिव जो है वो बराबर होते हैं इस टेबल में। और लास्ट आप देखते हो कि जो आपका क्या है घड़े जैसा दिखेगा, अर्न शेप, अर्न शेप। तो अर्न शेप में आप देखोगे ये जो, तो ये आपका क्या है डिक्लाइन होगा, डिक्लाइन, डिक्लाइन, डिक्लाइनिंग में आपने देखा तो यही वाला ग्रोथ हो जाएगा क्योंकि इसमें प्री रिप्रोडक्टिव क्या है कम है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो बर्थ रेट है वो क्या है ज्यादा है किससे, डेथ रेट से। यहाँ पे दोनों क्या है बराबर है। और यहाँ पे क्या होगा, डेथ आपका क्या है ज्यादा है किससे, बर्थ रेट, तो ये डिक्लाइनिंग आ जाएगा, तो घटती हुई पॉपुलेशन आ जाएगा। तो बच्चों क्या है थर्ड आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा हमारा, third. Select the incorrect statement. Incorrect आपको बताना है अबाउट द यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म। यूरी का मतलब होता है बच्चों ब्रॉड, वाइड रेंज। यूरी मतलब, यूरी मींस वाइड, और स्टीनो मतलब क्या होता है नैरो। तो हमें यहाँ पे यूरीथर्मल बोला है। Tolerance to wide range of temperature correct है। Can tolerate large change in temperature बिल्कुल। Most of the mammals eurythermal, आप जानते हो बर्ड्स एंड मैमल ही यूरीथर्मल है जो कि थर्मो रेगुलेशन से अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। Such organism live in area where temperature is uniform, तो यूनिफॉर्म कहाँ रहेगा फिर, तो वाइड रेंज कहाँ होगी, तो यही गलत है। तो फोर्थ आंसर आपका आ जाएगा बच्चों, तो आंसर नंबर फोर, ठीक है। Desert plants are adapted in their environment. All of the following features are associated to such plant that help them to adapt except. तो थिक क्यूटी आप जानते हो डेजर्ट प्लांट में थिक क्यूटिकल्स आपकी होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। स्टोमेटा आपके क्या है पिट्स में, आप जनरली क्या होता है गड्ढे में आपके स्टोमेटा, संकन स्टोमेटा आपके प्रेजेंट होते हैं लीफ के अंदर, ठीक है। तो इन टाइप के स्टोमेटा को क्या बोलते हैं आप, संकन स्टोमेटा। संकन स्टोमेटा आपके होते हैं, मैंने आपको लिखाया है stomata. Leaves reduce in spine आपने देखा ओपनसिया में, तो ये भी करेक्ट है। प्रेजेंस ऑफ पेरेन्काइमा ये जरूरी, ये तो आपका बिल्कुल गलत है क्योंकि ये तो फ्लोटिंग में मदद करता है। पेरेन्काइमा का जो मॉडिफिकेशन है इसमें एयर कैविटी होती है, तो ये तो हाइड्रोफाइट्स का फीचर है ना कि जीरोफाइट्स का। ओके, तो ये फोर्थ आपका आंसर आ जाएगा बच्चों, ठीक है। क्यूटिकल होनी चाहिए इस पे, सरफेस पे क्यूटिकल्स आपकी होती है लीफ पे, वैक्सी लेयर क्यूटिकल्स। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा, फोर्थ आंसर आ जाएगा।
Mammals for colder climates generally have shorter ear and limbs to minimize heat loss. ठीक है, तो एलेंस रूल्स आप जानते हो। गॉस कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ये तो क्या बताता है, two relative closely related species can not exist longer time. ठीक है, यदि वो सेम रिसोर्स के लिए कंपटीशन कर रही है तो दो क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज लंबे समय तक एक साथ नहीं रह सकती। ठीक है, तो जो स्पर्धा में कम है, जो कंपटीशन में इंफीरियर है, उसको सुपीरियर के द्वारा एलिमिनेट कर जाएगा। ये गॉस प्रिंसिपल होता था, तो ये तो होगा नहीं, गलत हो गया। एलन रूल्स आपका सही है। बिहेवियरल एडेप्टेशन ये भी नहीं होगा, लिजार्ड में देखने को मिलता है। रिसोर्स पार्टीशनिंग ये भी कंपटीशन में देखा जाता है कि जो स्पीसीज है वो एक दूसरे से क्या कंपटीशन मतलब क्या करती है, मतलब एक्सक्लूजन नहीं होता, जनरली क्या होता है कोएग्जिस्टेंस होता है, तो उसके लिए रिसोर्स पार्टीशनिंग होती है, जैसे अपने वार्बलर में आप देखोगे। ठीक है, तो ये भी नहीं होगा, तो एल एन रूल आ जाएगा। तो जो कोल्ड क्लाइमेट में जो आपके ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके जो ईयर एंड लिम्स होते हैं वो छोटे होते हैं। ठीक है, तो क्या आ जाएगा हमारा एल एन रूल्स, तो answer number second. Select the incorrect, incorrect हमें बताना है बच्चों। ट्री ड्वेलर्स जो आपके हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में मिलते हैं, बिल्कुल सही है ट्री ड्वेलर्स। अब जितना डेंस फॉरेस्ट है तो वहाँ पे यार एनिमल रहेंगे कि नहीं प्लांट के ऊपर, वृक्ष पे निवास करने वाले एनिमल को क्या बोलते हैं, ट्री ड्वेलर्स। पाइन इन दियोदार आप जानते हो कॉनिफेरस, पाइनस कॉनिफेरस होते हैं, कौन से प्लांट होते हैं, ये भी आपका क्या है करेक्ट है। ट्रीलेस बायोम आपका ग्रासलैंड है, ये भी करेक्ट है, क्योंकि ग्रासलैंड में जनरली ग्रास की बात करें कॉम्पैक्ट सॉइल होती है तो वहाँ पे रूट ग्रो नहीं कर पाती बड़े प्लांट की। ट्री एंड आप जानते हो टुंड्रा जो आपका तो Arctic tundra, Arctic and alpine tundra, ये पोल्स पे आपका बहुत ठंडा इलाका होता है आर्कटिक टुंड्रा। तो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, ग्रासेस होते हैं, लाइकन होते हैं, मॉस होते हैं, वेजिटेशन यहाँ पे क्या बहुत कम देखने को मिलता है, फिर भी लाइकन भी होंगे, ग्रासेस भी होंगे, ग्रास भी देखने को मिलते हैं, ग्रासेस। ओके, तो ठीक है, यहाँ पे एब्सेंट लिखा है ग्लास में, तो यही आपका हो जाएगा आंसर। ओके, तो ये आपका गलत हो गया। ट्री तो ठीक है, लेकिन ग्रासेस भी एब्सेंट कर रखा है टुंड्रा में, तो वृक्ष और घास, तो ये यदि घास होता तो ठीक होता, घास तो होती है ना, ग्रासेस तो हर जगह देखने को मिलती है। ओके, तो क्या आपका आ जाएगा बच्चों आंसर, यहाँ भी फोर्थ आंसर आ जाएगा। तो ट्रीलेस बायोम ग्रासलैंड सही है, तो फोर्थ आंसर आपका आ जाएगा।
तो ड्यूरिंग एल्टीट्यूड सिकनेस आप जानते हो बच्चों, यदि हम रोहतांग पास जैसे बहुत बड़े एरिया, बहुत ऊँचे इलाके में जाएँ, जैसे कि इतना आपका मीटर 3400 मीटर पे हम जाएँ, इतना ऊँचे हाइट पे जाएँ, तो बॉडी गेट मोर ऑक्सीजन, अरे नहीं, due to high atmospheric pressure, ये तो नीचे की बात कर दी आपने, तो body not get enough oxygen due to low atmospheric pressure, तो ये तो भैया गलत हो गया। बॉडी डिक्रीज आरबीसी प्रोडक्शन, नहीं भैया आरबीसी का प्रोडक्शन तो बढ़ जाएगा ना, तभी तो हम क्या वहाँ पे एक्लेटमाइ, मतलब क्या फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन शो कर पाएँगे, तो ये भी गलत हो गया। There is a decrease in the binding capacity of the haemoglobin, ये करेक्ट हो गया क्योंकि हमारी हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, तो जो उसकी ऑक्सीजन से बाइंडिंग जो, अ, कैपेसिटी है वो डिक्रीज हो जाएगी, जिससे बॉडी को हमें तो ऑक्सीजन देना है ना, यदि हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन से बाइंडिंग एफिनिटी बढ़ाएँगे तो हमें ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगा, बंदा मर जाएगा। ओके, तो ये करेक्ट है। एंड डिक्रीज ब्रीथिंग रेट, नहीं इंक्रीज करना है, तीन ही तो मैंने आपको बताए थे, एक तो आरबीसी का प्रोडक्शन आपको बढ़ाना है, ब्रीथिंग रेट को भी क्या करना है बढ़ाना है, ब्रीथिंग भी बढ़ाना है, ब्रीथिंग भी क्या करना है बढ़ाना है, और तीसरा क्या था, बाइंडिंग एफिनिटी को क्या है घटाना है। हीमोग्लोबिन की जो बाइंडिंग एफिनिटी है उसको क्या करना था हमें, कैपेसिटी को क्या करना है डिक्रीज करना है, तभी ये तीन फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन हमारे पास होंगे और हमारा काम बन जाएगा, हम वहाँ पे नॉर्मलाइज फील करेंगे एल्टीट्यूड सिकनेस। ओके, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास बच्चों, मीन्स शरीर में आरबीसी का उत्पादन, देखिए ये भी गलत है, हीमोग्लोबिन की बंधन क्षमता में कमी आ जाएगी, थर्ड आंसर आ जाएगा। तो which of the following growth model is considered as more realistic one? आप जानते हो बच्चों, जो आपने देखा है exponential growth, J shape growth, geometric growth, ये तीनों एक ही है, तो इसमें क्या बचा, लॉजिस्टिक ग्रोथ। देखो जब रिसोर्सेस आपके क्या होते हैं, रिसोर्स जो क्या है आपके अनलिमिटेड है, अनलिमिटेड है, तो क्या होगा हमारा, कौन सा ग्रोथ होगा, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होगा, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होगा। ओके, लेकिन जब रिसोर्स कैसे हो, लिमिटेड हो, लिमिटेड हो, तो कौन सा ग्रोथ कर्व होगा अपना, लॉजिस्टिक, सबसे रियलिस्टिक है, क्योंकि आपके रिसोर्स जो है वो इतने ज्यादा नहीं है, वो लिमिटेड ही होने वाले हैं जिनके लिए नहीं। तो लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व सबसे बेस्ट होता है, सबसे रियलिस्टिक ग्रोथ कर्व होता है, आपको पता है, ठीक है, क्योंकि इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस यहाँ पे आपका अप्लाई होता है। तो फोर्थ आंसर अपना बच्चों संभार तंत्र वृद्धि जो है सबसे बेस्ट है।
ठीक है, जिसमें चार आपके फेजेज होते हैं, पहले लैग फेज, फिर लॉग फेज मतलब एसेलरेटेड, डीएसेलरेटेड और एसिम्प्टोट। कैरिंग कैपेसिटी के पास जाके वो आपका ग्रोथ क्या है, कांस्टेंट हो जाता है। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारे पास बच्चों, फोर्थ आंसर करेक्ट आ जाएगा। बार्नेकल्स जो आपके देखो यहाँ पे, बार्नेकल्स क्या है, मेराइन आर्थ्रोपोड्स होते हैं, मेरीन आर्थ्रोपोड्स, ये मैंने आपको बताया था। मेरीन आर्थ्रोपोड्स को हम क्या बोलते हैं, बार्नेकल्स। आर्थ्रोपोड्स जो है मेरीन आर्थ्रोपोड्स को क्या बोलते हैं आप, बार्नेकल्स। ओके, अब आप देख रहे हो यहाँ पे कॉमन सेलिज्म देखने को मिल रहा है, और कॉमन सेलिज्म में मैंने आपको क्या बताया था बच्चों, प्लस और न्यूट्रल। अब देखो कि, अ, वेल को क्या मिलना है, इससे कुछ नहीं मिलेगा, हार्म मिलेगा नहीं, बेनिफिट भी नहीं मिलेगा, क्योंकि बेनिफिट किसको मिल गया, बार्नेकल्स को मिल गया, वेल को लड्डू मिलेगा। ओके, तो इसको क्या बच्चों, रिमेन अनअफेक्टेड, ये करेक्ट आंसर है। कंपटीशन थोड़ी होगा, वेल और कहाँ बार्नेकल्स, तो बार्नेकल्स को क्या मिला, हमारे बेनिफिट हो गया, उसे शेल्टर मिल गया ना, तो शेल्टर मिला है तो क्या मिल गया, बेनिफिट हो गया। बार्नेकल्स को प्लस दे देंगे, वेल को लड्डू दे देंगे, तो क्या मिल जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा, अप्रभावित रहेगा। थर्ड इज करेक्ट आंसर बच्चों। नेक्स्ट हम बात करते हैं next question. Co-evolution is a evolutionary mechanism and organism co-evolve which are, आप जानते हो म्यूचुअलिज्म में देखने को मिलता है, ठीक है। यदि आप देखोगे, आपने प्लांट में देखा होगा, जैसे कि आपने बहुत सारा पॉलिनेशन प्लांट इंसेक्ट इंटरेक्शन भी आपने देखा होगा, म्यूचुअलिज्म में देखा होगा, ठीक है। तो select the correct option and flank up link, तो म्यूचुअलिज्म में आप देखना पड़ेगा। होस्ट पैरासाइट में भी ये देखने को मिलता है, ठीक है, कंपनी वो यहाँ पे दे नहीं रखा है, तो क्या आ जाएगा हमारा आंसर, म्यूचुअलिज्म आ जाएगा। सहोपकारी, तो सह विकास एक उद्विकासीय क्रिया है, तो यहाँ पे आपका सह विकास देखने को मिलेगा, म्यूचुअलिज्म, कंप्यूटर में नहीं देखने को मिलेगा, एमेंसल डिट्राइमेंटल। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा बच्चों, सेकंड आ जाएगा। जैसे आपने देखा fig, fig and fig insect आपका चेंजेस होगा। बी और ओफायरस ऑर्किड जिसमें सेक्सुअल डेफिट्स आप देखते हो म्यूचुअलिज्म में। यदि आपने देखा है कि फ्लावर में क्या है कि बी मतलब क्या फीमेल बी में यदि चेंज हो रहे हैं तो प्लांट को भी अपने फ्लावर को चेंज करना पड़ेगा, तो म्यूचुअलिज्म में देखने को मिलता है।
Read the following statement and choose the correct option. Competition will occur only when resource present in environment are limited. कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि कंपटीशन आपका क्या है बच्चों, ठीक है, तो ये रिसोर्स सेम मतलब क्या है कि ये नॉन रिलेटेड ऑर्गेनिज्म में भी हो सकता है। जरूरी नहीं है कि रिसोर्स आपके हो, रिसोर्स लिमिटेड हो तभी कंपटीशन हो, अनलिमिटेड में भी आपका होता है। तो रिसोर्स का लिमिटिंग और अनलिमिटेड होने से कंपटीशन का कोई लेना देना नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो ये भी करेक्ट है। ठीक है, तो कोई जरूरी नहीं है कि बीच एक, एक आप जानते हो कि नीचे लाइन भी लिखी हुई है, competition is best defined as a process in which fitness of one species is significantly lower in the presence of another species. तो अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म में भी कंपटीशन देखने को मिलता है। तो बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट, दोनों करेक्ट आपके क्या स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो क्या आंसर आ जाएगा बच्चों, third. Which of the following do not feed on external surface of the host organism? आप जानते हो copepods on marine fish, lice on human बिल्कुल पैरासाइट है, ये भी सही है। टिक्स ऑन डॉग ये भी एक्सोपैरासाइट है। कॉपोड्स ऑन मेराइन फिश ये भी आपके क्या है, सब एक्सोपैरासाइट है। और एक्सोपैरासाइट तो आप जानते हो बच्चों क्या करता है, फीड करता है। It obtain nutrition from the outer surface of the host. Fig wasp on fig, ये तो आपके क्या है बच्चों, इन दोनों में क्या होता है, म्यूचुअलिज्म होता है। ठीक है, एक दूसरे में क्या है, इनमें म्यूचुअलिज्म होगा, म्यूचुअलिज्म सिम्बायोसिस होगी दोनों में, सिम्बायोसिस दोनों को क्या होगा, प्लस प्लस होगा, तो कोई पैरासाइट नहीं है, दोनों मिलके काम करते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, not feed on external surface. तो फोर्थ आपका क्या है इसमें, ठीक है, तो यहाँ पे क्या पूछा, not feed on external surface, तो ये आपका फोर्थ आंसर आ जाएगा, फोर्थ। अंजीर एंड फिग म्यूचुअलिज्म शो करते हैं। Smooth leaves and absence of nectar in cotton make resistance to, आप जानते हो बच्चों ये मॉर्फोलॉजिकल और बायोकेमिकल क्या है, मॉर्फोलॉजिकल भी है, लीफ के लिए हम बात करें तो मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशन है, और दूसरा क्या है, बायोकेमिकल भी है, नेक्टर नहीं है, तो दोनों केस में आपका आता है। और ये किसके लिए, वॉलवॉर्म के लिए, वॉलवॉर्म कॉटन पे कौन, वॉलवॉर्म, इसको फिर क्या है, इफेक्ट नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो ये आपका फोर्थ आंसर आ जाएगा, क्योंकि स्टेम सॉफ्टली में क्या होता है, आपका सॉलिड स्टेम होता है। जैसिड के लिए कॉटन आपका होता है हेयरी लीफ होता है जैसिड के लिए, एफिड्स यहाँ पे है ही नहीं, और वॉलवॉर्म आपका आ जाएगा, वॉलवॉर्म। तो आंसर अपना इसका भी क्या आ जाएगा बच्चों, फोर आ जाएगा।
Choose the correct option A and B. तो यहाँ पे आपको क्या बच्चों क्रॉप की बात करनी है, वैरायटी की बात करनी है, रेजिस्टेंस टू इंसेक्ट पेस्ट। तो ये टेबल आपकी एनसीईआरटी में बनी हुई है। फ्लैट बीन आप जानते हो बच्चों, पूसा, पूसा सैम आ जाएगा आपका, Pusa Sam, Pusa Sam 2 and Pusa Sam 3, दो वैरायटी आपके होते हैं, 2 एंड 3। और फ्रूट बोरर, तो आपने जाना फ्रूट बोरर भी हो सकता है इसमें आपका, एफिड, जैसिड, तीन आपके ऑर्गेनिज्म होते हैं। ब्रेसिका पूसा गौरव है और ये किसके लिए रेजिस्टेंस शो करती है? एफिड के लिए, एफिड्स। ठीक है, तो Pusa Sawani, jassids, Pusa A four, fruit borer, Pusa Sam 2, तो ये आपका थर्ड आंसर आ जाएगा, पूसा सैम 2 और aphids, third answer. Read the following statement and select the correct option. Saccharum officinarum had high sugar contents and used to grow in South India. सही है, ऑफिसिनरम साउथ इंडिया का है, ट्रॉपिकल कैन है और नोबल कैन भी बोलते हैं इसे, ट्रॉपिकल कैन, नोबल कैन भी बोलते हैं इसे। ठीक है, इसमें आप देखोगे, अ, Saccharum barberi poor sugar content and thin stem, क्योंकि ये नॉर्थ इंडिया का कैन है। तो दोनों स्टेटमेंट क्या है बच्चों आपके करेक्ट हैं, बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट, सही है, कोई भी गलत नहीं है। प्रोडक्टिविटी किसकी ज्यादा है? ट्रॉपिकल कैन की। इसका थिक स्टेम आपका है, थिक स्टेम था, शुगर कंटेंट भी क्या थे इसमें ज्यादा थे, शुगर कंटेंट भी क्या थे इसमें, तो कोई ऐसा इसमें गलत नहीं लग रहा है। प्रोडक्टिविटी भी क्या इसकी ज्यादा है। ओके, तो बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट, तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा? थर्ड। ट्रिटिकेल्स वाज ऑब्टेन, तो आप जानते हो बच्चों फर्स्ट मैन मेड क्रॉप है, क्रॉप है, फर्स्ट मैन मेड क्रॉप। और जो आप जानते हो कि वीट और आप जानते हो वीट एंड राई दोनों के बीच में क्या है, क्रॉसिंग से बनाई गई है, वीट एंड राई। तो आप जानते हो वीट का आप ट्रिटिकम है और राई का क्या है अपना सीकेल ट्रिकिया, अब सीकेल सीरियल्स सीकेल, ठीक है। तो अब दोनों के जीनस क्या हो गए, अलग हो गए, सीकेल और ये क्या है ट्रिटिकम, तो दो जीनस हो गए, ये जीनस अलग है, ये जीनस अलग है, तो क्या आ जाएगा, इंटरजेनिक आ जाएगा, इंटरजेनेरिक। ओके, तो ये थोड़ा एनसीईआरटी से बाहर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सीकेल सीरियल्स जो आपका है अलग जीनस हो गया और ट्रिटिकम अलग हो गया आपका, तो क्या आ जाएगा बच्चों आंसर हमारा, फोर्थ आंसर आ जाएगा। अंतरवंशीय, दो जीनस के बीच कंट्रैक्शन है, वीट अलग है, राई अलग है।
Secondary crops are those crops which were domesticated when primary crops, जब प्राइमरी क्रॉप्स फेल हो जाती है तो choose the pair of secondary crops. तो ये भी आपका एनसीईआरटी से बाहर है। व्हीट एंड राइस ये प्राइमरी क्रॉप्स होते हैं। राई एंड राइस ये भी आपके क्या है बच्चों, ये राइस आ गया तो राइस तो प्राइमरी है, राई सेकेंडरी है, तो ऑट एंड राई आ जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं बच्चों, Baculovirus are biocontrol agents. Select the incorrect statement about them. These are pathogen that attack insect and arthropods. सही है, इनकरेक्ट पूछा हमें तो। These are the genus of nucleopolyhedrovirus, बिल्कुल ये भी सही है। NP, NHP. These are species specific narrow spectrum insecticide, ये भी करेक्ट है। They are negative impact on plant, कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं डालते बच्चों, तो ये गलत हो जाएगा। ओके, तो यही हमारा क्या है आंसर आ जाएगा। इनका कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं होता है जंतुओं पे, पादपों पे और नॉन टारगेट इंसेक्ट पे। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा, फोर्थ आंसर आ जाएगा, correct answer. Choose the incorrect statement, the correct statement, correct हमें बना ट्राइकोडर्मा। ट्राइकोडर्मा आप जानते हो, अभी हमने बात करी पॉलीस्पोरम। ट्राइकोडर्मा क्या है, एक फ्री लिविंग है, फंगस है और कॉमन इन रूट इकोसिस्टम, ये भी करेक्ट है, रूट इकोसिस्टम में कॉमन होता है। They are effective bio control agent, सारी चीज इफेक्ट अच्छे हैं। ये किसी सिम्बायोसिस में नहीं मिलता ट्राइकोडर्मा, और ये रूट इकोसिस्टम में कॉमनली देखने को मिलता है, और ये जो डिजीज कॉजिंग पैथोजन है उनकी ग्रोथ को रोकता है। तो इसमें सारे ऑप्शन आपके क्या है बच्चों, करेक्ट हैं। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारे पास, तो बायो कंट्रोल एजेंट है ये, बिल्कुल बायो कंट्रोल एजेंट में ये यूज होता है। और जो ठीक है दूसरे हार्मफुल जो आपके सॉइल बॉर्न पैथोजन है उनकी ग्रोथ को रोकता है, तो प्लांट के लिए क्या है अच्छा होता है, बेनिफिशियल होता है। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, फोर्थ आंसर आ जाएगा, fourth is correct answer. During sewage treatment the step which remove large and small particles through filtration and sedimentation is. आप जानते हो बच्चों प्राइमरी ट्रीटमेंट क्या, फिजिकल ट्रीटमेंट होता है, तो स्टेप के ट्रीटमेंट को हम क्या बोलेंगे, फिजिकल ट्रीटमेंट। और फिजिकल ट्रीटमेंट हमारा क्या था, प्राइमरी ट्रीटमेंट था। और जो प्राइमरी ट्रीटमेंट के बाद जो सेडिमेंट बचता था उसे हम क्या बोलते थे, प्राइमरी स्लज। और जो लिक्विड बनता सुपरनेटेंट जो बचता था उसे हम क्या बोलते थे, प्राइमरी इफ्लुएंट। और प्राइमरी इफ्लुएंट को हम फिर अपने एरेशन टैंक में डालते थे for the secondary treatment, that is the biological treatment. तो क्या आंसर आ जाएगा बच्चों, that is a primary treatment, it is a physical treatment, प्राथमिक उपचार बोलेंगे। तो आंसर फर्स्ट आ जाएगा।
क्योंकि दोनों तो ये सेम है। सेकेंडरी ट्रीटमेंट को ही बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट बोलते हो, टर्सरी की जरूरत नहीं हमें, बाद में हम बात करते थे। ठीक है, एनसीईआरटी में हमारा प्राइमरी और सेकेंडरी दे रखा है। तो आंसर क्या आ जाएगा बच्चों? तो दो तो होंगे ही नहीं, तो ये तो कट गया, तो क्या बचा? प्राइमरी ट्रीटमेंट। तो answer first. If biological oxygen demand means BOD of water is high, it means क्या होगा, उस वाटर का, उस सीवेज का पॉल्यूशन पोटेंशियल ज्यादा होगा। जब भी बीओडी आपका ज्यादा होगा बच्चों, मतलब है क्या बीओडी? ठीक है, तो मतलब क्या है, मतलब ऑक्सीजन जो है, requirement of oxygen milligram for the oxidation या फिर degradation of organic waste present in 1 litre of water. जितना ज्यादा आपका ऑक्सीजन कंज्यूम करेंगे माइक्रोब्स, मतलब उसमें ऑर्गेनिक कंटेंट उतना ही ज्यादा होगा। तो it represent polluting potential is high, more the BOD more the pollution potential of the sewage. तो फर्स्ट आंसर करेक्ट आ जाएगा। It consist of inorganic matter, नहीं ऑर्गेनिक मैटर की बात हो रही है यहाँ पे। It consist high dissolve oxygen, बिल्कुल अपोजिट है। डीओ यदि आपका गिरेगा, डिजोल्व ऑक्सीजन गिरेगा तो बीओडी बढ़ेगा, क्योंकि डिजोल्व ऑक्सीजन को कौन कंज्यूम कर रहा है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म। मिलीग्राम में हम इसको मेजर करते हैं। ओके, तो फ्री फ्रॉम ऑर्गेनिक मैटर, तो फर्स्ट आपका आ जाएगा। प्रदू-, प्रदूषण क्षमता अधिक होगी, तो यदि आपके सीवेज में वाहित मल में बीओडी ज्यादा है तो उस वाहित मल की प्रदूषण क्षमता क्या होगी? अधिक होगी। तो फर्स्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा बच्चों? करेक्ट हो जाएगा। एक्टिवेटेड स्लज आप जानते हो बच्चों, आप सेकेंडरी ट्रीटमेंट के बाद जो आपका बचता है सेडिमेंट बचता है, जिसमें फ्लॉक्स का सेडिमेंटेशन होता है, उसे हम एक्टिवेटेड स्लज बोलते हैं। कंटेन एनारोबिक बैक्टीरिया ओनली नहीं, एरोबिक बैक्टीरिया इसमें होते हैं, तो गलत हो गया। Sediment form in settling tank, सही है, सेकेंडरी सेटलिंग टैंक में आपका फॉर्म होता है। फॉर्म ड्यूरिंग प्राइमरी ट्रीटमेंट नहीं, प्राइमरी ट्रीटमेंट में क्या बनता है? प्राइमरी स्लज बनता है, ना कि एक्टिवेटेड स्लज, ये भी गलत हो जाएगा। Pump into aerobic sludge digester to produce biogas, नहीं एरोबिक नहीं होता, वो एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर हो जाता, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा बच्चों? सेकेंड। तो टैंक में हम डाल देंगे इसमें सेकेंडरी सेटलिंग टैंक में जो सेडिमेंट बचता है वही एक्टिवेटेड स्लज है। इसका जो माइनर पार्ट है वो एरेशन टैंक में पंप करते हैं, और जिसका जो मेजर पार्ट है वो अनएरोबिक स्लज डाइजेस्टर में बायोगैस के प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है, जिसमें मीथेनोजेंस वर्क करते हैं। तो आपका सेकेंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो which of the following interaction is a natural way of transferring energy in higher trophic level? आप जानते हो बच्चों प्रेडेशन, ठीक है, तो प्रेडेशन क्या है, एक चैनल की तरह काम करता है जिसमें आपका लोअर ट्रॉपिक लेवल मतलब प्लांट से एनर्जी जो क्या है हायर ट्रॉपिक लेवल में शिफ्ट होती है। म्यूचुअलिज्म नहीं आएगा, प्रेडेशन आपका आंसर आ जाएगा, कॉमनसेलिज्म भी नहीं आएगा एंड प्रोटोकॉपरेशन भी नहीं आएगा। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारे पास बच्चों? परभक्षण।
एनर्जी ट्रांसफर में मदद करता है, क्योंकि जो हर्बीवोर्स हैं ये भी एक प्रेडेटर की तरह काम करते हैं। Second answer is the correct answer. Select the mismatch pair. Diapause आप जानते हो बच्चों एक स्टेज ऑफ सस्पेंडेड डेवलपमेंट है जो प्लैंकटन में देखी जाती है, एकदम करेक्ट है। रेगुलेटर आप जानते हो बर्ड्स एंड मैमल्स होते हैं जो अपना होम्योस्टेसिस शो करते हैं, ये भी करेक्ट है। कन्फॉर्मर्स नियरली ऑल प्लांट्स, बिल्कुल ठीक है, ऑल प्लांट्स आपके क्या है कन्फॉर्मर होते हैं। माइग्रेट जीरो फैट प्लांट कभी वही प्लांट कब से माइग्रेशन करने लगे, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। तो हमारे पास प्रवासन आपने देखा है कि जीरो फैट में नहीं होगा, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा, fourth answer is the correct. Plant में माइग्रेशन नहीं हो रहा। Equation which describe exponential growth, मतलब एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आपका है बच्चों जियोमेट्रिक ग्रोथ। आपने देखा है कि जब रिसोर्सेस आपके अनलिमिटेड होते हैं तो कौन सी ग्रोथ होता है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होता है। इसका फॉर्मूला हमारा क्या होता है, D N over D T is equal to R N. R यहाँ पे क्या है, intrinsic rate of natural increase. यदि हम लॉजिस्टिक ग्रोथ की बात करते तो वहां पे क्या होता है आपका, उसके लिए फॉर्मूला हमारा हो जाता है D N over D T is equal to R N K minus N upon K. ठीक है, तो ये हमारा हो जाता है लॉजिस्टिक के लिए, और ये हमारा किसके लिए, एक्सपोनेंशियल के लिए। तो दो ही तो आपको इक्वेशन है, ये आपको याद रखना है एक्सपोनेंशियल के लिए। ओके, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा बच्चों, सेकेंड आंसर आ जाएगा। All of the following show predator prey relationship except. Predator prey relationship आप जानते हो टाइगर एंड आपका देख लो टाइगर क्या है आपका प्रेडेटर है, डियर क्या है प्रे है, ये भी सही है। स्पैरो एंड सीड्स ये भी ठीक है क्योंकि आपके जो हर्बीवोर्स है वो भी एक प्रेडेशन का काम करते हैं। एनिमल एंड प्लांट ये भी ठीक है। एपीफाइट्स ऑन मैंगो ये आपने ये नहीं जचता, एपीफाइट्स आपके क्या है प्रेडेटर नहीं होते। तो फोर्थ आपका क्या आंसर आ जाएगा, आम के साथ ये तो एक क्या है आपका कॉमन सेलेज को शो कर रहा है, कॉमन सेलेज। मैंगो को इसमें कोई भी लॉस नहीं होगा और एपीफाइट जो है आपका ऑर्किड्स उसको बेनिफिट हो जाएगा कॉमन सेलेज में, प्लस और डिट्राइमेंट मतलब क्या होगा न्यूट्रल का आपका एसोसिएशन होता है। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा, फोर्थ। लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, which of the following is not the impact of parasite on host? May reduce the survival of host, बिल्कुल रिड्यूस करेगा। May reduce the growth of the host, ये भी करेक्ट है बच्चों। They reduce host population density, बिल्कुल रिड्यूस करेगा। May enhance the reproductive capacity of the host, बिल्कुल गलत है। कभी भी जो आपका पैरासाइट है होस्ट की रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी को रिड्यूस करेगा इसको भी। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा।
ठीक है बच्चों, वेल डन।